नमस्कार, मैं हूं brahamduttdubey। आप sagarexpressnews का यह खास कार्यक्रम देख रहे हैं। मध्य प्रदेश में 2023 के विधानसभा चुनाव को लेकर जिस अंदाज में चुनाव लड़े जा रहे हैं, जिस अंदाज में भारतीय जनता पार्टी टिकटों की सूची जारी कर रही है और अब खबर है कि कांग्रेस भी बड़ी सूची जारी कर सकती है। ऐसे में आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के सागर जिले की खुरई विधानसभा की। इस सीट पर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों की नजर गड़ी है। हालांकि यह भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है, क्योंकि मंत्री भूपेंद्र सिंह ने इस क्षेत्र में जबरदस्त विकास कार्य करवाए हैं। बस वही उनकी ताकत है कि लोग कहते हैं कि विकास की दम पर भूपेंद्र सिंह की इस बार राह आसान है। लेकिन जो खबर आ रही है उसमें अरुणोदय चौबे यहां से चुनाव लड़ सकते हैं। ललितपुर के एक बहुत बड़े कांग्रेसी घराने के नेता गुड्डू राजा भी यहां से चुनाव लड़ सकते हैं और भी यहां तमाम उम्मीदवार हैं। हालांकि यह चुनाव बेहद रोचक होने वाला है। अब विकास की राह पर खुरई की जनता चलेगी या फिर कोई और बड़ा यहां कारनामा होने वाला है, तो देखिए इस खास रिपोर्ट को sagarexpressnews के साथ। मध्य प्रदेश में जिस अंदाज में कांग्रेस और भाजपा चुनाव लड़ने जा रही है, उससे यह कहा जा सकता है कि 2023 का विधानसभा चुनाव बेहद रोचक होने जा रहा है। आज हम एक ऐसी विधानसभा का जिक्र करेंगे जहां कांग्रेस को इस विधानसभा में प्रत्याशी तलाशने में काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। जी हां, सागर जिले की खुरई विधानसभा, जहां से नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह चुनाव लड़ते हैं और लगातार दो बार से चुनाव जीत रहे हैं। उनके खिलाफ कौन प्रत्याशी कांग्रेस चुनावी मैदान में उतारती है, अभी यह कांग्रेस तय नहीं कर पाई है। खुरई में भाजपा की ताकत वहां का विकास है। आजादी के बाद विकास से महरूम रहा यह क्षेत्र आज विकास के मामले में मध्य प्रदेश में जाना जाता है। एससी वोट ठाकुर, लोधी, यादव बाहुल इस विधानसभा में ब्राह्मण और अन्य छोटे छोटे वोटों की अपनी दखलंदाजी है। मिस्टर कूल के नाम से पहचाने जाने वाले मंत्री भूपेंद्र सिंह का खुरई से चुनाव लड़ना तय है। वो ही भाजपा के एकमात्र और इकलौते दावेदार माने जा रहे हैं। 2003 में सुरखी विधानसभा से चुनाव हारने के बाद मंत्री भूपेंद्र सिंह ने खुरई विधानसभा की तरफ रुख किया। वजह थी परिसीमन के बाद यह सीट एससी से सामान्य हो गई थी। 2008 का वो वक्त था, उन्हें खुरई से टिकट मिला। उस वक्त वो प्रदेश के महामंत्री हुआ करते थे, लेकिन इस सीट पर यहाँ के वोटरों ने पहले ही मन बना लिया था कि खुरई में कई सालों से राजनीति करने वाले वो अरुणोदय चौबे को चुनाव जिताएंगे।
उस वक्त भाजपा में कुछ ऐसे लोग थे जो मंत्री भूपेंद्र सिंह को हारता हुआ देखना चाहते थे, लिहाजा भाजपा यहां से 17,000 वोट से चुनाव हार गई। 2009 में लोकसभा सागर का चेहरा भूपेंद्र सिंह बने और चुनाव जीते। 2013 में विधानसभा चुनाव में वो फिर खुरई विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी से उम्मीदवार बने और भाजपा यहां चुनाव जीत गई। उसके बाद विकास की इस विधानसभा में वो इबारत लिखी गई कि यह क्षेत्र भाजपा का अब गढ़ बन गया है। 2018 में भूपेंद्र सिंह चुनाव जीते और दो बार उन्होंने कांग्रेस के बड़े नेता अरुणोदय चौबे को चुनाव हराया। विकास के नाम पर वोट मांगने के लिए एक बार फिर भाजपा यहां से तैयार है। वहीं अब कांग्रेस की बात की जाए तो ललितपुर के सियासी परिवार से बसपा छोड़कर कांग्रेस में आए चंद्रभूषण सिंह बुंदेला और गुड्डू राजा का नाम तेजी से इस विधानसभा में चल पड़ा है कि वो यहां से चुनाव लड़ेंगे। उनके पिता और चाचा यूपी में सांसद और मंत्री रह चुके हैं। यह कांग्रेस का पुराना परिवार है। साथ ही खुरई विधानसभा में यूपी से सटा हुआ ललितपुर है। इस परिवार के प्रभाव को देखते हुए कांग्रेस उन्हें यहां से चुनाव लड़वाने का मन बना रही है। वहीं दूसरा नाम रक्षा राजपूत है, जो तेज तर्राट नेता है और मंत्री और भाजपा के खिलाफ खुलकर बोलती हैं। यह काफी वक्त से कांग्रेस के लिए काम कर रही हैं। इस विधानसभा में सब कुछ भारतीय जनता मय है, तब भी सरकार और भारतीय जनता पार्टी कोई चूक करती है तो रक्षा राजपूत अपनी आवाज को बुलंद करने में पूरा जोर लगाती है। उनका नाम इस विधानसभा में चुनाव लड़ने में लिया जा रहा है। वो मूलतः मालथौन की रहने वाली है, लेकिन उनका प्रभाव खुरई विधानसभा में देखा जाता है। वहीं तीसरा नाम अंशुल परिहार है, जो पहले भाजपा में थे और मंत्री भूपेंद्र सिंह के करीबी थे, लेकिन कुछ वजह से वो कांग्रेस में आए। उनका कहना है कि उन पर झूठे मुकदमे दर्ज हुए हैं और वो 3 महीने से ज्यादा जेल में रहे। वहीं कांग्रेस का सबसे प्रबल और मजबूत नाम अगर कोई है तो अरुणोदय चौबे का नाम सबसे पहले आता है और कांग्रेस उनको चुनाव लड़वाना चाहती है। हालांकि वो कांग्रेस से इस्तीफा कर गए, लेकिन कांग्रेस मान मनौवल कर किसी भी तरह उन्हें टिकट देना चाहती है। वो एकमात्र ऐसे दावेदार हैं जिन पर कांग्रेस सबसे ज्यादा भरोसा कर सकती है। हालांकि उनकी नेतागिरी अभी तक रहस्यमयी है, वो पर्दे के पीछे हैं, जनता से दूरी बनाए हुए हैं, मीडिया से दूरी बनाए हुए हैं, उनका कोई भी बयान नहीं आया। वो चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे यह अभी नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि उन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद खामोशी बना ली है।
उनके भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के भी कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन क्षेत्र में यह खबर है कि वो चुनाव लड़ सकते हैं। अगर वो चुनाव लड़ने का मन बनाते हैं तो कांग्रेस सिर्फ उन पर ही मजबूत दाव खेल सकती है। बहरहाल खुरई विधानसभा में मंत्री भूपेंद्र सिंह के विकास के आगे सारे मॉडल फेल हैं और तमाम सर्वे रिपोर्ट कह रही है कि भूपेंद्र सिंह के आगे पीछे शायद कोई नहीं। लेकिन चुनाव चुनाव होते हैं और जनता वोट करती है। अब जनता के मन में क्या है यह वो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल जनता ही बताए किसकी जमेगी चौपाल और कौन जाएगा भोपाल। आने वाले दिन हम बीना की धरती से उन चेहरों को बताएंगे जिनमें एक चेहरा भोपाल जाएगा। Saurabh Singh Parihar, Sagar express news, Khurai.
अब आपके शहर सागर में सागर रेसिडेंसी लाए हैं TNCP एवं रेरा से मान्यता प्राप्त सर्व सुविधा सहित आवासीय कॉलोनी, सभी साइज के प्लॉट उपलब्ध। तो आज ही विजिट करें। हमारा पता है सागर रेसिडेंसी, बहेरिया तिराहा, सागर।
सागर का शानदार hotel royal palace, swimming pool, Kohinoor restaurant, diamond bar के साथ AC luxury room, banquet hall एवं कॉरपोरेट जगत के लिए मीटिंग हॉल। तो अपने यादगार पलों को बनाएं और भी खूबसूरत होटल रॉयल पैलेस के साथ। पता राजघाट रोड, सागर, मध्य प्रदेश।